नमस्कार, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार यूनिक परिवार में दोस्तों। और आज हम लोग एक बेहतरीन टॉपिक के साथ आए हैं, एक बेहतरीन चीज के साथ आए हैं जिसकी मांग हर दिन हर बच्चे की थी कि सर हमें architecture of computer, basic architecture of computer थोड़ा सा बता दीजिए कि क्या-क्या होता है। देखो दोस्तों, मैंने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस डाल दिया है, आप लोग वहां से देख सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ o level, BCA सारी क्लासेस चलाई जाती हैं। जाकर के डिस्क्रिप्शन में आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं यूनिक ग्रुप, नीचे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां से आपको सारी क्लासेस की जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, चलिए हम लोग शुरू करते हैं। मैं बात कर रहा हूं ratnakar और आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए यहां पे देखिए कुछ चीजें आपको दिया हुआ है, आप देख सकते हैं कि जैसे मान लीजिए सबसे पहले क्या इनपुट डिवाइस है, क्या है आपका इनपुट डिवाइस। ठीक है, अगर हम बात करें इनपुट डिवाइस की, अगर हम बात करें इनपुट डिवाइस की, तो ये आप बहुत अच्छे से जानते हो कि जिस डिवाइस के द्वारा हम लोग कंप्यूटर में इनपुट लेते हैं, कोई भी डेटा अपने अंदर लेते हैं, उसको हम लोग इनपुट के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? इनपुट के नाम से जानते हैं। और जब किसी के द्वारा हम लोग आउटपुट देते हैं तो वो आपका आउटपुट होता है। ये स्ट्रक्चर एक बार आप देख लो, उसके बाद मैं आप लोगों को पूरा कंप्लीट एक बार डिस्क्राइब करूंगा, समझाऊंगा, उसके बाद ये स्ट्रक्चर आपको समझ में आ जाएगा। चलिए ज्यादा देर ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था कि कंप्यूटर चलाने के लिए बेसिकली हम लोगों को तीन चीजों की जरूरत पड़ती है। पहला चीज है आपका इनपुट, और दूसरा चीज है आपका प्रोसेसिंग, ठीक है, और तीसरा चीज है आपका आउटपुट। इसी के चलते पूरा कंप्यूटर हमारा चलता है। ठीक है, इनपुट का मतलब यह हुआ कि जिस भी डिवाइस के द्वारा हम लोग कंप्यूटर को इनपुट दे, that is the input. जिस भी डिवाइस के द्वारा हम लोग कंप्यूटर को क्या करें, रिजल्ट लें, इंफॉर्मेशन लें, सूचना लें, वो हमारा आउटपुट होता है। मैंने ऑलरेडी बताया था, आप लोग जान भी लो कि इनपुट लेने के हमारे पास सिर्फ दो तरीके होते हैं। जैसे एक इंसान को इनपुट अगर लेना है तो उसको कान से सुनना पड़ेगा, ठीक है, उसको आंख से देखना पड़ेगा, उसको यहां पे फील करना पड़ेगा, क्योंकि इंसान इनपुट कैसे लेगा, हाउ इट इज पॉसिबल. जब तक आप उसको कुछ दिखेगा नहीं, जब तक उसको कुछ सुनाई नहीं देगा, तब तक उसको कुछ समझ में नहीं आ सकता है। वैसे ही हमारे कंप्यूटर में हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं इनपुट लेने के। सबसे पहला होता है आपका डेटा और दूसरा आपका होता है इन्फो, दूसरा आपका होता है इंस्ट्रक्शन, ठीक है। दूसरा क्या होता है आपका इंस्ट्रक्शन, यानी कि डेटा मतलब होता है कच्चे आंकड़े और आपका इंस्ट्रक्शन मतलब होता है निर्देश। यानी इन दो चीजों के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, इनपुट देते हैं कंप्यूटर को। ये बताते हैं भैया कि तुमको ये ये कार्य करना है। लेकिन वहीं पे अगर हम प्रोसेसिंग की बात करें तो इसके लिए इसके प्रो, अब भाई हमारे शरीर में प्रोसेसिंग होता है कि नहीं होता है? होता है ना। जब शरीर में प्रोसेसिंग होता है तो हमारा दिमाग प्रोसेस करता है और कुछ तो करता नहीं है। बात समझ में आई, क्या करता है? दिमाग प्रोसेस करता है। तो इसमें जो कंप्यूटर में जो प्रोसेस करता है उसका नाम है सीपीयू। क्या है? सीपीयू। ध्यान रखना इस चीज को, जो मैं बता रहा हूं कॉन्सेप्ट पहले से ऑलरेडी क्लियर है, लेकिन फिर भी एक बार आप जान लो कि एक्चुअली में इसके अंदर क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं और क्या-क्या चीजें होता है। तो ये आपका क्या है, सीपीयू के द्वारा हम लोग कंप्यूटर में प्रोसेसिंग करते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें आउटपुट डिवाइस की, तो आउटपुट देने के लिए सिर्फ और सिर्फ हमारे पास एक ऑप्शन होता है जिसको हम लोग कहते हैं, हम लोग रिजल्ट के नेम से आउटपुट दे सकते हैं या फिर हम लोग क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन के नाम से आउटपुट दे सकते हैं। बात समझ में आई? रिजल्ट के नेम से दे सकते हैं या फिर हम लोग इंफॉर्मेशन के नाम से दे सकते हैं। दो वे हमारे पास होता है आउटपुट देने का, पहला होता है रिजल्ट और दूसरा होता है आपका आउटपुट। ठीक है, अब देखिए यहां पे अगर हम लोग बात करें इनपुट से प्रोसेसिंग की, तो इसको हम लोग इनकोडिंग के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? इनकोडिंग के नाम से जानते हैं। प्रोसेसिंग से आउटपुट की बात करें तो इसको हम लोग डिकोडिंग के नाम से जानते हैं। देखो इतनी बात मैं ऑलरेडी वीडियोस में बता चुका हूं, अब इसके आगे जो समझाना चाहता हूं वो समझ लो। मात्र दो से तीन मिनट आप लोगों को लगेगा, कंप्लीट बेसिक आर्किटेक्चर आज आप समझ जाएंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, सीपीयू की बात करें अगर हम लोग बेसिकली, तो सीपीयू के आपके दो पार्ट्स होते हैं, मैंने ऑलरेडी बताया है। सीपीयू के आपके दो पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं, एक तो होता है सीयू जिसको हम लोग कंट्रोल यूनिट के नाम से जानते हैं, और जो दूसरा आपका होता है उसको हम लोग कहते हैं एएलयू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के नाम से जानते हैं। सीयू और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, इन्हीं दोनों के माध्यम से ही पूरा आपका सीपीयू कंट्रोल करता है। बात समझ में आई? लेकिन इसके साथ साथ पता है कि शरीर में हमारे अगर दिमाग ना हो तो हम लोग कोई भी चीज स्टोर नहीं कर सकते, कुछ भी सोच नहीं कर सकते हैं, खड़े भी नहीं हो सकते हैं। अगर हमारा दिमाग ना काम करे तो कुछ नहीं। लेकिन इसके बीच में एक चीज और आता है, आप लोग देख लो, स्टोरेज, जिसको हम लोग मेमोरी के नाम से जानते हैं। और मेमोरी कितने टाइप्स की होती है यह बताने का समय इस वीडियो में नहीं है। मेमोरी के टाइप्स अगर आपको जानना है तो आप जाकर के यूट्यूब से सर्च कर लो कि types of memory by Ratnakar sir, तो आपको वहां से मिल जाएगा। ठीक है, तो देखो ये मैं आर्किटेक्चर बता रहा हूं आपको।
ये आपको बात समझ में आ गई होगी। हम लोग क्या करते हैं, इनपुट लेते हैं, प्रोसेसिंग करते हैं, आउटपुट देते हैं। इनपुट हम लोग दो चीजों के माध्यम से लेते हैं, डाटा और इंस्ट्रक्शन। प्रोसेसिंग दो के माध्यम, एक के माध्यम से करते हैं सीपीयू, उसके दो तीन पार्ट होते हैं, सीयू, एलयू और एमयू। बहुत लोग इसे एमयू के नाम से भी जानते हैं। तो अगर आप लोग ये भी जानना चाहते हैं तो यहां पे बस लिख दो यूनिट, तो ये एमयू भी हो जाएगा। लो भैया, ये भी डेटा आपका क्लियर हो गया, ठीक है। फिर रिजल्ट की बात हुई, आउटपुट की बात हुई, तो दो ऑप्शन है, एक रिजल्ट एक इंफॉर्मेशन। भैया कोई भी कुछ भी मान लो, एक थप्पड़ किसी ने मारा आपको, तो आप थप्पड़ मारोगे तभी उसको आउटपुट मिलेगा, या तो गरियाओगे। दूसरा ऑप्शन ये है, अगर कमजोर हो तो गाली दोगे, यही तो करोगे ना। तो साउंड से, इंफॉर्मेशन से आपने क्या किया, रिजल्ट दे दिया, या फिर हाथ से आपने थप्पड़ मार दिया। तो ये आपका आर्किटेक्चर कंप्लीट है। बात समझ में आई? यही आपका बेसिक आर्किटेक्चर कंप्लीट है। अगर आप देखना चाहते हैं तो यहां पे अब वही चीज देख लीजिए, तो आपको डेटा क्लियर हो जाएगा कि क्या सर बता रहे थे इतना देर से, कौन सी राम कथा कहानी बता रहे थे कि नहीं समझ में आया। देखो, अगर इस डिवाइस की हम बात करें, अगर हम इस डिवाइस की बात करें तो यहां पे भी वही चीजें हैं। पहले सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हम लोग इनपुट लिए, इसके बीच में प्रोसेसिंग लिख लो अपने समझने के लिए, ठीक है। और इसके बाद आपका क्या ले लो, आउटपुट ले लो, ठीक है। चलो हो गया, इतनी बात समझ में आ गई। मैंने ऑलरेडी बताया था उसी में आपको कि इसके बीच को हम लोग इंकोडिंग कहते हैं और यहां पे हम लोग क्या कहते हैं, डिकोडिंग के नाम से जानते हैं। इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट। एकदम ध्यान से बच्चा ध्यान सुन लो, जिंदगी भर नहीं भूलोगे बेसिक आर्किटेक्चर, चाहे वो बीटेक हो, चाहे BCA हो, चाहे आपका o level हो, चाहे वो एमसीए की बात करूं, हर जगह ये मांगता है। ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। अब इनपुट हम लोग किस किस चीजों से देते हैं, कीबोर्ड से देते हैं, माउस से देते हैं, स्कैनर से देते हैं, जॉयस्टिक से देते हैं। अब हमें रिजल्टवा किस किस चीज से मिलता है, मॉनिटर से मिलता है, प्रिंटर से मिलता है, स्पीकर से मिलता है, हेडफोन से मिलता है। यहां से हम लोगों को क्या मिलता है भाई, यहां से हम लोगों को मिलता है रिजल्ट। ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। लेकिन अब हम लोग प्रोसेसिंग की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। प्रोसेसिंग में आ गया आपका सीपीयू। मैंने ऑलरेडी बताया है कि सीपीयू के दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से, सीयू और एएलयू। तो पहला आ गया आपका कंट्रोल यूनिट, दूसरा आपका हो गया एएलयू। अब देखो भैया, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो ये जो दिया हुआ है तीन चीज, ये मेमोरी तो इसी का है, एलयू, एमयू, मेमोरी यूनिट जो है सीपीयू का ही पार्ट है, उसके बिना आर्किटेक्चर हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो यहां पे इनपुट से हम लोग कैसे देते हैं, डाटा से देते हैं, और आउटपुट कैसे लेते हैं हम लोग, इंफॉर्मेशन से लेते हैं। बस यही कहानी है।
बेसिक आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर की। बस यही कहानी है। बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर एक मैं थोड़ा सा छोटी सी वीडियो में बता दीजिए कि बेसिक आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर क्या-क्या होता है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों की ये प्रॉब्लम सॉल्व ही कर दूं और आप लोगों को ये इंफॉर्मेशन दे ही दिया जाए, ठीक है। ये चीज अगर समझ में आ गई है तो ऑटोमेटिक ये चीज कंप्लीट आपको समझ में आ जाएगी। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जिंदगी भर नहीं भूलोगे, ध्यान रखना इस चीज को। चाहे आप किसी भी कोर्स में पढ़ते हो, BCA, MCA, चाहे वो आप o level, चाहे बीएससी, सीएस की बात कर लो, किसी भी कोर्स को करते हैं और इस चैनल पे सारे कोर्स चलाए जाते हैं, live class, recorded study material. फटाफट आप लोग यूनिक ग्रुप एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और हमारे चैनल को ज्वाइन करें। हम बात कर रहे हैं ratnakar और आप देख रहे हैं यूनिक online guru. सभी लोगों को जय हिंद।